वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि यहाँ पर मैं चाइनीज़ को यहाँ पर सपोर्ट नहीं करता, मैं इंडियन ब्रांड्स को सपोर्ट करता हूँ। एंड डेफिनेटली माइक्रोमैक्स भी इंडियन ब्रांड है और माइक्रोमैक्स ने थोड़ा बेटर काम किया है प्राइसिंग को लेकर, एंड lava उतना अच्छा नहीं कर पाया। सो, थोड़ा सा सेंटीमेंट्स को दूर रखकर वीडियो को देखिएगा। हे गाइस, मैं हूं आप देख रहे हैं tech swami का एक लेटेस्ट एपिसोड। और अभी हम यहाँ पे लाइव एक दूसरे से बातचीत कर रहे थे और हमने देखा lava ने नए स्मार्टफोन्स यहाँ पे लॉन्च किए। तो यार अगर आपको याद ही होगा स्कैम 1992, अगर आपने उस पिक्चर को देखा है, हर्षद मेहता ने यहाँ पे लोगों के दिलों और दिमाग से खेल के काफ़ी बड़ा घोटाला किया था। तो ये ऐसा ही कुछ lava ने आज किया है, लोगों के दिल और दिमाग से यहाँ पे खेल के कुछ नया यहाँ पे स्कैम क्रिएट किया है। क्योंकि आपको पता है इस टाइम पे लोगों के दिमाग पे, दिल पे एकदम से इंडियन सेंटीमेंट्स जाग रखे हैं। लोगों को चाइना को बॉयकॉट करना है और इंडियन ब्रांड्स को यहाँ पे सपोर्ट करना है। तो lava भी उतर गई भाई साहब कि हम भी आ रहे हैं नया स्मार्टफोन लेकर, तो आप खरीदो, सपोर्ट करो, lava का फ़ोन लो। ऐसा नहीं होता ना। अब यार यहाँ पर आप कमेंट मत करना कि यार आप तू तो चाइनीज़ फ़ोन्स को सपोर्ट करता है। नहीं भाई, देखो माइक्रोमैक्स ने अभी फ़िलहाल हमें दो फ़ोन्स लॉन्च करके दिए और ये हाल ही में इतने अच्छे फ़ोन आए ना, मेरे को बहुत अच्छे लगे और मैंने सपोर्ट किया कि माइक्रोमैक्स ने ये फ़ोन्स काफ़ी बढ़िया निकाले। और मैं अभी भी यहाँ पे वेट करूँ कि माइक्रोमैक्स के नए फ़ोन्स आए, हम देखें वो कैसा काम करते हैं इन फ्यूचर। बट ये जो lava ने किया है ना, पहली बात तो ऐसा लग रहा था कि इनको पता ही नहीं है कि लॉन्चमेंट करते कैसे हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पे इनको पता ही नहीं है कि नेमिंग कैसे की जाती है। तो बड़ा ही ज़्यादा मेरे को यहाँ पे वियर्ड लग रहा था जो lava ने किया। और मतलब थोड़ा ऐसा था जैसे इमेच्योर कोई ब्रांड आ गया है, इनको पता ही नहीं है दुनियादारी का, या फिर इन्होंने कभी देखा ही नहीं बाकी ब्रांड्स क्या करते हैं। मतलब अजीब सिस्टम था बिल्कुल ही। कुछ नया करने की कोशिश की, वो भी एकदम से अजीब, लोगों को समझ ही नहीं आ रहा, कमेंट्स आ रहे हैं ऐसा, हमें तो पता ही नहीं लग रहा भाई क्या है ये, कुछ समझ नहीं आ रहा। समझ आने से ज़्यादा हम कंफ्यूज ही हो रहे हैं कि lava बोल क्या रहा है। <laughs> तो यहाँ पे तकरीबन lava के हिसाब से lava Z1, Z2, Z4, Z6 चार फ़ोन्स यहाँ पे लॉन्च किए गए हैं। बट हकीकत यह है कि ये ए दो फ़ोन है और इनको बस एम ही बिना बात से बातें बना के घुमा के चार फ़ोन्स बना दिए गए हैं। और उसके बाद चलो यार डिटेल में बात करते हैं lava लेके क्या है। इनमें से मैं वैसे कहूँगा lava जो कर रहा था अगर उसको सही ढंग से करता तो काफ़ी ठीक ठाक से फ़ोन्स आ रहे थे अगर मैं बात करूँ माइक्रोमैक्स के मुकाबले में। बट इन्होंने थोड़ा सा कचरा सा कर दिया और लोगों के माइंड में थोड़ी सी नेगेटिविटी फैल गई और लोग अभी बहुत गुस्सा थे और रोस्ट कर रहे थे। सबसे पहला फ़ोन जो यहाँ पे लॉन्च लॉन्च हुआ वो है lava का Z1। अब ये जो Z1 है जब स्क्रीन पे आया मेरे को तो पहली चीज़ ये देखी कि इतना पुराना डिज़ाइन, इतने मोटे मोटे बेजल्स आजकल कोई भी नहीं दे रहा। तो यहाँ पे बहुत मोटे बेजल्स हैं और पुराना ऐसा लग रहा है काफ़ी देर पहले lava ने कोई डिज़ाइन बनाया होगा, उसको बस फिट फुट करके नया एक फ़ोन सा बना के वो दे दिया है।
चलो ठीक है, इतने प्राइस पे मैं डिज़ाइन के ऊपर ज़्यादा नहीं जाऊंगा। फिफ्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का फ़ोन है, बीस जनवरी को देखने को मिलेगा, छब्बीस जनवरी को आई थिंक. एंड uh, ये छब्बीस जनवरी का जो फ़ोन आएगा ये फिफ्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपको क्या दे रहा है, वो है एक अच्छा स्पीकर, और इस ये कह रहे हैं कि हैंग नहीं होगा। और यहाँ पर बताया गया कि पाँच प्लस पाँच मेगापिक्सल के कैमरा होंगे, मतलब सामने पाँच पीछे पाँच। गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन हमें देखने को मिल जाएगी। मिलिट्री ग्रेड यहाँ पर इसको प्रोटेक्शन मिली गई है। अब यहाँ पे मिलिट्री मिलिट्री ग्रेड टफ का मतलब ये होता है कि आपके ड्रॉप टेस्ट वगैरह होंगे तो फ़ोन जल्दी टूटेगा नहीं, टफ फ़ोन है, ठीक है, वो तो देखा जाएगा जब होगा। तो यहाँ पे दो जी बी और सोलह जी बी की रैम मिल रही है। प्राइस के हिसाब से मैं ज़्यादा कंप्लेन करता नहीं हूँ। हीलियो ए ट्वेंटी प्रोसेसर है, हीलियो ए ट्वेंटी पाँच हज़ार पचवंजा सौ तक ठीक है, प्रोसेसर भी ज़्यादा ख़राब नहीं है। इकतीस सौ एम एच की बैटरी देखने को मिल रही है। हाँ, एक छोटे फ़ोन में बैटरी थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए। जब हम सेकेंडरी फ़ोन ढूंढते हैं ना, वो इसी पर्पज़ से ढूंढते हैं कि हमें एक बैटरी बैकअप मिल जाए, ताकि हम कभी मेन कैमरा जब वो है ना, वो बैटरी लॉस्ट हो गई तो इस फ़ोन को हम चला लेंगे कॉलिंग वॉलिंग के लिए। पर ये खुद ही बड़ी छोटी बैटरी के साथ आ रहा है, मेरे को लगता है ये बैटरी ज़्यादा नहीं चल पाएगी, देखते हैं बाकी। बट जो भी है फिफ्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से देखें तो एक डिसेंट सा फ़ोन है। अगर कोई सेकेंडरी फ़ोन ढूंढ रहा है या फिर इंडियन फ़ोन ही चाहिए और पैसे कम है तो फिर इस फ़ोन के साथ जाया जा सकता है। अब बारी आती है अगले फ़ोन्स की। बोला गया था कि मतलब पाँच हज़ार से बीस हज़ार तक जाएंगे, बीस हज़ार वाली तो कहानी नहीं आई, आज दस हज़ार तक के फ़ोन यहाँ पे लॉन्च हुए हैं। और चलो अब मैं आपसे मेन यहाँ पे चलो चीज़ें शेयर करता हूँ। यहाँ पे तीन फ़ोन लॉन्च किए गए, lava Z two, Z four और Z6। अब यहाँ पर मैं आपको तीनों का फर्क बताता हूँ, ठीक है। lava Z2 से शुरू करते हैं। ये जो फोन है वो आता है वाटर ड्रॉप एच डी प्लस के डिस्प्ले के साथ, जहाँ पे 6.5 इंचेस की आपको डिस्प्ले देखने को मिलती है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री लगा हुआ है, मिलिट्री ग्रेड यहाँ पर अगेन है, टफ है बोला जा रहा है। अब यहाँ पर प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है क्योंकि ये फ़ोन जो है ना वो शुरू हो रहा है सात हज़ार रुपये पे, और ये आपको देगा तकरीबन हीलियो जी थर्टी फाइव की परफॉर्मेंस। हीलियो जी थर्टी फाइव हमें अभी माइक्रोमैक्स के इस इन डिवाइस में देखने को मिला, काफ़ी अच्छा चलता है, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छी भली पबजी वगैरह भी चल जाती है और सी ओ डी बढ़िया चलती है, तो आप आराम से लो सेटिंग्स पे गेम्स खेल सकते हो विदाउट एनी हैंग वगैरह। तो ये प्रोसेसर lava के फ़ोन में लगा दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर वाटर ड्रॉप नॉच है, ठीक है, थोड़ी पुरानी हो गई है पर इस प्राइस पर वाटर ड्रॉप नॉच चलती है और एच डी प्लस का रेजोल्यूशन भी चलता है। यहाँ पे दो जी बी की रैम है और हमें देखने को मिलती है बत्तीस जी बी की स्टोरेज। दो जी बी की रैम हमें माइक्रोमैक्स में भी सात हज़ार वाले वेरिएंट में देखने को मिली है, मेरे को ज़्यादा कोई तकलीफ नहीं है। एंड्रॉइड गो वर्जन देखने को मिलेगा टेन का, ठीक है, वो भी यहाँ पे देखने को मिला था। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी सेम इसमें भी देखने को मिली थी। बट जो यहाँ पे कैमराज मिलते हैं वो है थर्टीन प्लस फाइव, और ये जो कैमराज हैं वो थोड़े से इंप्रूव्ड होंगे Z1 से। अब Z1 में तो बिल्कुल ही मतलब ऐसे ही काम चलाओ कैमरा होने वाले हैं और इसके भी कोई बहुत ज़्यादा खास नहीं होंगे, इस प्राइस पे कैमराज वैसा भी अच्छे नहीं मिलते।
काम चलाओ कैमरास मिल जाएंगे थर्टीन प्लस फाइव के, ठीक है। चलो ये है हमारा lava का Z2। अब देखा जाए इसको अगर कंपेयर करें हम माइक्रोमैक्स के साथ तो तकरीबन तकरीबन दोनों एक जैसे फ़ोन है, तो मेरे को यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं थी Z2 के साथ। दिक्कत कहाँ पे हुई जब इन्होंने कहा हम नया फ़ोन निकाल रहे lava का Z4। अब ये डिट्टो सेम फ़ोन है जो हमें देखने को मिलेगा नौ हज़ार रुपये में, और ये फ़ोन जो है वो हमें देगा चार प्लस चौंसठ जी बी की रैम और स्टोरेज, मतलब सेम फ़ोन सिर्फ रैम और स्टोरेज को चेंज करके, और एक तीसरा कैमरा जोड़ा है दो मेगापिक्सल का। बाकी डिट्टो फ़ोन है भाई, मतलब lava Z2 और Z4 एकदम डिट्टो है, सिर्फ एक दो मेगापिक्सल ऐड किया और चार प्लस चौंसठ। यहाँ कहानी खत्म नहीं होती, यहाँ पे एक और फोन जुड़ता है lava Z6। Lava Z6 में क्या चेंज है कि रैम और बढ़ गई है सिक्स जी बी और रोम बढ़ गई है सिक्सटी फोर जी बी। सिर्फ रैम और रोम बढ़ा दिया और same phone Z4 Z6 बना के बेचा जाएगा। वाह तालियां यार। यहाँ पे कोई भी फोन आता ना, जब रैम और जो रोम है वो डिफरेंट होती है तो यहाँ पे ये नाम नहीं चेंज हो जाते। माइक्रोमैक्स इन वन भी दो जी बी रैम के साथ आता है, चार जी बी के साथ आता है, वन बी ही रहता है। इन नोट वन भी यहाँ पे हमें दो वेरिएंट्स में देखने को मिलता है I think, और वो भी यहाँ पे सेम नाम रहता है। और भी कोई यहाँ पे Xiaomi हो, Realme हो, जब वो यार अलग अलग रैम देते हैं या वेरिएंट्स देते हैं वहाँ पे नाम तो सेम ही रहता है ना। ऐसा थोड़ी है कि Redmi Note 9 Pro उसका चार G B variant six G B variant आएगा तो Redmi 10 Pro कर देते हैं। यार कुछ भी चलता है, मतलब नाम ही अलग कर दिए Z2 Z4 Z6 और सिर्फ रैम एंड यहाँ पे उसका मतलब फ़र्क डाल के हद कुछ भी। ये एक नई चीज़ देखने को मिली जो कि काफ़ी अमेजिंग थी और <laughs> ओ शिट, मतलब बहुत बहुत अजीब लगा जब मैंने इसको सुना। Then यहाँ पे एक चीज़ अनाउंस की गई माई जी, और ये माई जी चीज़ क्या है, यहाँ पर आप अपने फ़ोन को कस्टमाइज़ करके ऑर्डर कर सकते हो, जहाँ पे आप अपनी मर्जी से रैम चूज़ कर सकते हो, उसके साथ कैमरा आपको डुअल चाहिए कि ट्रिपल चाहिए वो चूज़ कर सकते हो, फ्रंट कैमरा कितना चाहिए वो चूज़ कर सकते हो, कलर कौन सा चाहिए वो चूज़ कर सकते हो। मतलब कि लगा लो आपको यहाँ पे ज़्यादा नई रैम चाहिए, आपको छः जी बी नहीं चाहिए, चार जी बी चाहिए, आपने चार जी बी रैम करवा ली, आपको ट्रिपल कैमरा की जरूरत नहीं है, आपने डुअल कैमरा करवा लिया या फिर ट्रिपल कैमरा करवा लिया, फ्रंट कौन सा चाहिए वो करवा लिया, तेरह सोलह जो भी आपको चाहिए, और कलर आपको जो चाहिए वो करवा के फ़ोन आपने ऑर्डर कर दिया। और वो जो pricing Z two Z four Z six की है वो मैं आपको बता दूं, Z2 की पड़ेगी आपको तकरीबन सात हज़ार, Z four नौ हज़ार का है, Z6 जो है वो दस में पड़ेगा। प्राइसिंग बिल्कुल ही अजीब है यहाँ पे। और माइक्रोमैक्स का ग्यारह हज़ार में हमें हीलियो जी एटी फाइव वाला देखने को मिलता है। तो फिर मैं lava Z6 तो आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा। Z4 अगर आप देखना चाहो तो आप देख सकते हो, पर वो फ़ोन की जगह मेरे को आठ हज़ार में ये माइक्रोमैक्स इन वन भी थोड़ा बेटर लगता है।
मैं यूज़ भी कर चुका हूँ, स्टॉक एंड्रॉइड ज़्यादा अच्छा है यहाँ पे परफॉर्म कर रहा है, तो मेरे को काफ़ी डिसेंट लगता है। और इस प्राइस के ऊपर वन बी जो है वो मेरे लिए बेस्ट है, ठीक है। देन यहाँ पे आप हाँ lava Z2 के बारे में सोचना चाहो तो आप सोच सकते हो, बट अगेन वहाँ पर भी सेम यहाँ पे लेके बैठा हुआ है ये फ़ोन Z4। और इसका एक बहुत बड़ा कंपैरिजन आपको अंतर बताता हूँ कि Z4 में चार जी बी रैम के साथ भी आपको एंड्रॉइड गो मिलता है, बट इसमें चार जी बी के साथ एंड्रॉइड टेन का फुल वर्जन देखने को मिलता है। कमाल है, कमाल है, मतलब बहुत कमाल है lava. अभी ना एक और चीज़ बताता हूँ आपको, आप परचेज कर रहे हो यहाँ पे सपोज कर लो दो जी बी वाला रैम आप आपने यहाँ पे lava का आपने परचेज कर लिया Z2, आप थोड़ी देर बाद सोचते हो नहीं यार मज़ा नहीं आ रहा, चार जी बी वाला लेना पड़ेगा। तो आपको ऐसा नहीं है कि पहले सात हज़ार का फ़ोन लिया फिर नौ हज़ार का आप नया लोगे, नहीं, आपको वो सात हज़ार रुपये का आपने पहले फ़ोन ले लिया था, अब चार जी बी वाला लेने के लिए आपको सिर्फ नाइनटीन हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज़ देने होंगे, मतलब कि वही तकरीबन दो हज़ार से पचास रुपये कम, आपका आठ हज़ार पूरा हो गया और आपको नया फ़ोन दे दिया जाएगा। ये कुछ किया जा रहा है यहाँ पे, तो मतलब मतलब बड़ा अजीब सा किस्सा यहाँ पे चल रहा है। Z4 आपको आठ नौ हज़ार का मिल रहा है, Z6 आपको दस हज़ार का मिल रहा है, और नीचे वाला मिल रहा है सात हज़ार में। ये बहुत ही अजीब चीज़ की गई है जो कि कन्फ्यूजन ही कन्फ्यूजन क्रिएट कर रही है और एकदम दिमाग का दही बना रही है। लास्ट में जाके इन्होंने एक और चीज़ लॉन्च कर दी, वो है lava का बी फिट, और ये एक स्मार्ट बैंड है जो कि आपको देखने को मिल जाएगा सस्ते से प्राइस पे, और 11 जनवरी को ये सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी। देखो अगर आप एक 5500 वाला फ़ोन यहाँ पे जो लेना चाहते हो वो वो आपको 26 तारीख आई थिंक मिलेगा, बट जो आपका यहाँ पे मेन बी फिट है या फिर जो बड़े वाले फ़ोन्स हैं वो आपको तकरीबन 11 जनवरी को देखने को मिल जाएंगे। बड़े यार मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ, मेरे को lava lava से जितनी उम्मीदें थी इन्होंने पानी फेर दिया। इनका लॉन्च इवेंट देख के बिल्कुल मज़ा नहीं आया और सेंटीमेंट्स से थोड़ा सा खेलने का कोशिश की जा रही है। तो चलो गाइज यहाँ पे वीडियो को ख़त्म करते हैं। lava का काफ़ी ज़्यादा हो गया यहाँ पे सीन, बट uh, मेरे हिसाब से lava और अच्छा कर सकता था। यहाँ पे फ़ोन ठीक ठाक लॉन्च किए हैं, बट कन्फ्यूजन्स थोड़ी सी ज़्यादा डाली गई हैं। इन कन्फ्यूजन्स को थोड़ा सा कम रखते तो थोड़ा सा ज़्यादा मज़ा आता। ओके, तो यहाँ पे lava Z2 ही है, उनकी अलग अलग रैम और स्टोरेज हैं, जो आपको सही लगे वो आप परचेस कर सकते हो अगर आपका इंटरेस्ट हो। मैं यहाँ पे माइक्रोमैक्स को थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे भाव दे रहा हूँ, ठीक है। तो चलो मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो ठीक लगी हो वीडियो को लाइक करना। मैं आपको मिलता हूँ and keep smiling always, take care guys, love you, take care.